बुद्वार को एंटी करप्शिन ब्यूरो की टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी है जिसके चलते मुरादबाद में बुद्वार को टीम ने बिजली विभाग के एक बाबु को 30,000 रुपे की गूस लेते हुए रंगे हातों पकड़ा बाबु शरत भटनागर कडगर थाना शेत्र में 33 केवी शिप पुरी बिजली घर पर तैनाथ था बेगम वाली मज़ित भूडे का चराह निवासी सिराज हुसैन की शिकायत पर वो अरेस्ट किया गया सिराज हुसैन ने 24 जून को एंटी करॉप्शन ब्यूरो के ऑफिस में शिकायत की थी इसके चलते एंटी करॉप्शन की टीम ने बाबु को रंगे हातों दबोच लिया बाबु ने 28 जून को सिराज हुसैन को पैसे लेकर बिजली घर पर अपने ऑफिस में बुलाया था एंटी करॉप्शन की टीम ने नोटों पर क्यामिकल लगा का सिराज को शिप पूरी बिजली घर भेजा तम मैं तुम्हारा बना के दूँगा तो जेई ने पहले रिपोर्ट लगा रखी थी लेकिन जो बाबु सरद भटनागर है उसने कहा 30,000 रुपे अठाई तारी को लेकि आना जब पर आज जब हम लोग ट्रेप टीम का गठन लखनों से करा कर और डीम साब से जो है दो सतन ससाक्षी गण लेकर हम पहुंचे तो दोपैर में गये ते तो फिर सरद भटनागर ने कहा कि भई अभी नहीं चार वजे आना अभी थ दे दिये तो और नोट देते ही पिर हम लोग वहीं कमरे के दरवाजे पर खड़े ही थे हमने उसको रंगे हाथ रफ्तार कर लिया और वहीं उसके हाथों को जो है उनके कर ओफिस के अधिकारियों के सामने जो है धुलवाया गया तो जिनका रंग बुलावी हो गया तो अब सभूष थाने में यूरुवक्स कि या करना आपिल की अपिलका न चाहँगा पकि No अब के माध्यम से एक अयू चाहून करोगों से यह किल 이ुन केมาधियों आपको बता दे किसी राज के साथ टीम भी साधा कपड़ों में मौझूद थी बाबु ने जैसे ही रिश्वत ली टीम ने उसे रंगे हाथो दबोच लिया